ये हमारा जो है ओ बी ई, ये आज हमें जो है वो अपने लेक्चर में कंटिन्यू करना है और इसके पहले का जो है वो कंप्लीट हम लोग जो है वो पढ़ चुके हैं। तो आज हम लोग जो है ओ बी ई के आवश्यक तथ्य या उसके क्या पहलू हो सकते हैं ये जानने का प्रयास करेंगे। जिस तरीके से देखिए आपको मैंने पहले भी बताया था जो Open Book Examination है, अब इसके विषय में आपको जानकारी लेना अत्यंत आवश्यक हो गया है, क्योंकि अभी जो प्रेजेंट ट्रेंड चल रहा है, हमारे देश की जो स्थिति है, या हम अगर देश की बात को भी ना करें, हम कंप्लीट अगर ग्लोबल लेवल की बात करें तो एवरीवेयर अब मैनुअल जो एग्जामिनेशंस हैं वो कई कई परिस्थितियों में पॉसिबल नहीं हो पा रही हैं। तो ऐसे में जो एक नया तरीका या जो एक नई तकनीक हमारे सामने आई है वो Open Book Examination की है, जिससे स्टूडेंट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं होता है और वो बहुत ज़्यादा अपने आप को स्ट्रेस में फील नहीं करते हैं और उनका इवेल्युएशन भी हो जाता है। तो आज हम लोग जो है इस Open Book Examination के क्या तथ्य हैं, क्या पहलू हैं, ये जानने का प्रयास करेंगे। तो इसके छह पहलू बताए गए हैं, इसके छह पहलू बताए गए हैं। आइए हम लोग इन छह पहलुओं को बारी-बारी से जो है वो देखें। सबसे पहला पहलू या जो सबसे पहला तथ्य होता है उसे हम ज्ञान कहते हैं या नॉलेज। जो दूसरा पहलू है उसे हम कहते हैं विषय वस्तु में क्रमबद्धता अर्थात सीरियलाइजेशन इन कंटेंट। जो तीसरा है उसे हम कहते हैं योजना निर्धारण अर्थात प्लानिंग। चौथा है अकादमिक अखंडता यानी कि एकेडमिक इंटीग्रिटी। पांचवा है समयबद्धता अर्थात टाइमिंग। और छठवां है प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना अर्थात रीडिंग क्वेश्चंस केयरफुली। ठीक है, ये हमारे पास जो है वो छह प्रकार के तथ्य या छह पहलू या सिक्स एस्पेक्ट्स जो है वो हमारे Open Book Examinations के जो है हमारे सामने दिख रहे हैं। हम बात करते हैं जो सबसे पहला हमारा तथ्य है ज्ञान। जब ज्ञान की बातें करते हैं हम लोग या इस पर्टिकुलर तथ्य के लिए जो है हम ज्ञान को इसमें शामिल करते हैं, तो हम ज्ञान को क्यों शामिल करते हैं? ज्ञान को हम शामिल करते हैं कोर्स के संपूर्ण पाठ्यक्रम को समझने के लिए। ठीक है, जो हमारा पाठ्यक्रम है, जब हम Open Book Examination की बात करते हैं तो उसमें हमारे पास नॉलेज होनी चाहिए कि हमारा जो पाठ्यक्रम है, जो सिलेबस है, वो क्या है, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, उन टॉपिक्स को हम कहाँ पे पढ़ रहे हैं, उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं। यानी कि पूर्ण तरीके से जो हमारा कोर्स है, संपूर्ण कोर्स का जो पाठ्यक्रम है, जो, अ, उससे रिलेटेड हमारे कंटेंट हैं, उन सबको जानने और समझने के लिए Open Book Examination के अंदर ज्ञान का होना आवश्यक है। दूसरा हम ले रहे हैं विषय वस्तु में क्रमबद्धता। विषय वस्तु में क्रमबद्धता हम क्यों लाएंगे? जिससे पाठ्यक्रम में जिस भी टॉपिक की आवश्यकता पड़े उसे तुरंत खोजा जा सके। अब जो पाठ्यक्रम हमारे पास है, हमारे पास नॉलेज है, हमारे पास एक एक टॉपिक हमें बिल्कुल क्लियर है और सब कुछ हम बहुत अच्छे से जान रहे हैं हमारे कोर्स में क्या-क्या कंटेंट है, लेकिन उनमें अगर क्रमबद्धता नहीं होगा, सीरियलाइजेशन नहीं होगा, अगर सिंक्रोनाइजेशन नहीं होगा, तो जो टॉपिक हमें चाहिए, क्योंकि ये जो एग्जाम होने वाला मैंने आपको पहले भी बोला है और आज भी आपको ये बात बोलूंगी, Open Book exam आप स्टडी मटेरियल के साथ जरूर देंगे, लेकिन इसमें हमेशा समय अवधि जो है वो निर्धारित होगी। तो निर्धारित समय अवधि के भीतर जो आपको कंटेंट लिखना है, जो आपको टेस्ट देना है, उसको देखने के लिए भी आपके पास कंटेंट जो है वो सिंक्रोनाइज होने चाहिए, जिससे आपका समय बच सके जो आपके टॉपिक से उनको खोजने में। अगर आपको पता होगा इस टॉपिक के बाद ये टॉपिक है, इस टॉपिक के बाद ये टॉपिक है, तो आप लगभग अपने कॉपी किताब या नोट्स में जो है उसको उस तरीके से खोज पाएंगे। कैसे खोज पाएंगे? अगर वो आपके कंटेंट के हिसाब से, आपके कोर्स के हिसाब से क्रमबद्ध तरीके से आपके पास हो तब। तीसरी हम बात करते हैं योजना का निर्धारण करना। योजना का निर्धारण हम क्यों करते हैं? योजना का निर्धारण हम इसलिए करते हैं जिससे निर्धारित समय अवधि में एक एक प्रश्न के लिए समय दिया जा सके, समय दिया जा सके। देखिए, जो रिटन एग्जाम होता है या जो ऑफलाइन एग्जाम होता है, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स होते हैं, चाहे बड़े-बड़े, अ, लेवल्स के एग्जाम आप देख लीजिए या फिर आप मीडियम लेवल्स के देख लीजिए या फिर एकेडमिक लेवल पे देख लीजिए, कॉम्पिटिटिव लेवल पे दे, देख लीजिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स से अक्सर ये बातें सुनने में मिलता है कि अरे यार समय ही बहुत कम बचा था, मैं तो लिख ही नहीं पाया, मैं तो कर ही नहीं पाया, ओहो मुझे तो ये प्रश्न बहुत अच्छे से आ रहा था लेकिन मेरे पास समय ही नहीं था, मैं कर नहीं पाया, आ, मेरे जो है वो तीन टॉपिक रह गए या तीन क्वेश्चन रह गए, आते हुए क्वेश्चन रह गए क्योंकि समय नहीं था, समय समाप्त हो चुका था। तो ये जो समय समाप्त है, अगर आप पहले से ही आपको पता है कि इतने प्रश्न आने वाले हैं, तो इन प्रश्नों का उत्तर आपको कैसे देना है। मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, मैं यहीं पे लेती हूँ, एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। मान लीजिए एक पेपर है जिसके अंदर जो है छह प्रश्न आते हैं, थ्री आवर्स का टाइम है। तो अगर छह प्रश्न हैं और थ्री आवर्स का टाइम है तो हम इसके समय को कैसे बांटेंगे? अगर आप नॉर्मल एक समय बांटें तो थर्टी मिनट्स जो है वो ईच पेपर हम ईच क्वेश्चन जो है हमारा क्या होगा, जाएगा, यानी कि तीस मिनट में हमें एक क्वेश्चन करना है। लेकिन सबसे बड़ी दुविधा ये होती है कि दिमाग जो है हमारा, जो ये तीस मिनट है, हम हमेशा फोकस करते हैं तीस मिनट लिखने में जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। पेपर आपके पास आता है, पेपर को आप देखते हैं, क्वेश्चन को पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद आप एक फ्लो चार्टिंग करते हैं, आप उसमें अपने जो है वो विचार मंथन करते हैं कि कहाँ से शुरू करना है, कौन-कौन से एग्जाम्पल्स लेने हैं, कौन सा कंटेंट लेना है, किस राइटर को मुझे दिखाना है, इससे करंट का कौन सा टॉपिक को रिलेट करना है। तो ये क्या होता है, ये योजनाएं बनाते हैं आप किसके लिए, उस पर्टिकुलर एक क्वेश्चन के लिए। तो योजनाएं जो आप बना रहे हैं वो भी तो आपके तीस मिनट का ही एक भाग हो गया ना। तो वो जब आपके तीस मिनट का भाग हो गया तो आपने कुछ पांच से सात मिनट तो उसके लिए भी निकाल दिए। देन पांच से सात मिनट अगर आप उसके लिए निकाल देते हैं, फिर बीस मिनट में आप आंसर लिखते हैं, फिर एक आध मिनट आपको लगता है कि हाँ कुछ गलत सही कोई डायग्राम छूटा या उसको करेक्ट करना है या मेरे को अंडरलाइन करना है जो हेडिंग्स है मेरे, या जो आ, कोई पर्टिकुलर थॉट मैंने लिखा है उसको हाईलाइट करना है, अंडरलाइन करना है, तो इन सब चीज़ों के लिए भी समय चाहिए होता है। तो हम ये तीस मिनट एक क्वेश्चन के लिए पूरा बांटने का प्रयास करते हैं। इसी तरीके से ये जो योजना है, योजना का निर्धारण हम इसीलिए करते हैं जिससे हम लोग जो हमारा समय है उस समय के अनुरूप जो है आ, उसका प्रयोग करके जो एक एक क्वेश्चन है हमारा, हम सारे ही क्वेश्चन को ढंग से अटेम्प्ट कर पाएं। क्योंकि एक भी क्वेश्चन अगर छूटता है तो एक भी क्वेश्चन का छूटना मतलब कहीं ना कहीं हमारे लिए वो हानि ही देगा फ्यूचर में। क्वेश्चन के मार्क्स जो है आपको नहीं मिलेंगे, पूरे के पूरे ही नहीं मिलेंगे क्योंकि अटेम्प्ट ही नहीं हुआ। अगर अटेम्प्ट कर लेते तो गलत सही कुछ भी अगर दस में से एक नंबर में मिलता तो वो एक नंबर आपके लिए प्लस ही होता। तो हमें कोशिश करनी है, योजना बनानी है जिससे हमारा जो क्वेश्चन है उनमें से कोई भी क्वेश्चन हमारा छूटे नहीं, किसके एवज में, समय के अभाव में छूटे नहीं। इस वजह से हमें क्या करनी है, उसके पूरे समय की योजना बनानी है। चौथा हम आते हैं अकादमिक अखंडता, यानी कि जो हमारा एकेडमिक इंटीग्रिटी है इसको हमें ध्यान में रखना है। ध्यान में कैसे रखना है, हमें ये समझना होगा, हमें यह समझना होगा कि यह परीक्षा मेरे लिए है और इसका संबंध मेरे अपने भविष्य से है। ठीक है, एकेडमिक अखंडता की जब हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले तो ये भावना जो है वो हमें अपने मन में लाना होगा। बीइंग अ स्टूडेंट, जो लोग भी Open Book Examination के अंदर जो है वो एग्जाम देंगे या एनरोल हो रहे हैं, उन्हें ये समझना होगा कि ये एग्जाम उनके लिए है, ये उनका अपना एग्जाम है, ये उनको जज करने का एक तरीका है, उनकी नॉलेज को चेक करने का एक तरीका है, अ, उनके अभी तक के जो उन्होंने गेन किया है उस पैरामीटर को बनाने का एक तरीका है। तो जितना आप उसको अपने लिए समझेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि ये सीधा-सीधा आपके भविष्य से जुड़ा हुआ होता है। तो हमें इन बातों का ध्यान रख करके जो है वो ये परीक्षा देनी होगी। ऐसा नहीं कि आप पेपर को डाउनलोड कर रहे हैं then लिख करके अपलोड कर देना है, तो आप अपनी मम्मी को साथ में बिठा लें कि मम्मी पेपर लिख दो, मुझे अपलोड ही तो करना है। कैमरे के सामने जो है वो आप लिखते हुए दिख रहे हैं, कैमरा आपको ऑब्जर्व कर रहा है, लेकिन जब आप अपलोड करने जाते हैं तो आप साथ में ही बैठा हुआ कोई फ्रेंड है, आपके कोई भाई है, बहन है, वो साइमल्टेनियसली आपके क्वेश्चन को देख करके राइट करते जा रहे हैं और आप उस क्वेश्चन पेपर को जो है वो अपलोड कर रहे हैं जो आपने लिखा ही नहीं। तो इस तरीके की चीजें इसमें नहीं होनी चाहिए। अकादमिक अखंडता का भी हमें पूरी तरीके से ध्यान रखना होगा कि ये क्वेश्चन पेपर मेरे लिए है और कहीं ना कहीं इसका मेरे फ्यूचर से जो है वो संबंध स्थापित होता है, मेरे करियर से इसका लेना देना है। अगर हम ये समझते हैं तो ये हमारे इस जो Open Book Examination है इसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण एस्पेक्ट होता है। नेक्स्ट पांचवा आते हैं हम लोग समयबद्धता। समयबद्धता का तात्पर्य प्रश्न पत्र को प्राप्त करने से लेकर उत्तर कुंजी उत्तर को जमा करने तक का संपूर्ण क्रियाकलाप एक निश्चित समय अवधि के मध्य होता है। जैसा मैंने आपको जो है एग्जाम्पल दिया अभी योजना का निर्धारण करने में, ठीक उसी तरीके से हम समयबद्धता पे जाते हैं। जब भी आपको क्वेश्चन पेपर मिलता है तो क्वेश्चन पेपर को जब आप लेते हैं, यानी कि ग्रहण करते हैं, डाउनलोड करते हैं, प्रिंट निकालते हैं, जैसे भी है, जब भी आपके हाथ में क्वेश्चन पेपर आता है, जिस समय से आप दूसरे शब्दों में ये कहिए कि आपके टेस्ट का जो समय है वो जो स्टॉप वॉच है जब से आरंभ होता है और जब वो स्टॉप वॉच आपका एंड होता है, तो उन उनके बीच में जो है एक समयबद्धता होनी चाहिए, उनका एक अच्छा तालमेल होना चाहिए कि उसमें कब आप जो है इंस्ट्रक्शंस को पढ़ेंगे, कब आप प्रश्नों को पढ़ेंगे, देन उसके बाद कितना समय आपको उत्तर लिखने में देना है, फिर दूसरा प्रश्न कितना टाइम लेगा, तीसरा प्रश्न कितना टाइम लेगा। पहले आप शॉर्ट टाइप ऑफ जो क्वेश्चन, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है वो करेंगे, या पहले आप लॉन्ग आंसर्स टाइप क्वेश्चन है वो करेंगे, क्या करेंगे, ये सब आपको पता होना चाहिए। और ये सारी चीजें आपकी जो है वो टाइम के अंडर होना चाहिए, यानी कि टाइम लिमिट के अंडर में होना चाहिए। तो टाइमिंग को आपको परफेक्टली ध्यान में रखना होगा। इसके बाद जो लास्ट आता है, लास्ट तथ्य जो है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है, प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना, रीडिंग क्वेश्चंस केयरफुली। प्रश्नों से, प्रश्नों को ध्यान से क्यों पढ़ना? क्योंकि प्रश्नों के अनुरूप उत्तर की व्याख्या तैयार की जाती है और प्रस्तुत की जाती है। जो प्रश्न होता है उस प्रश्न के अनुरूप जो है हम लोग क्या करते हैं, उत्तर की व्याख्याओं को तैयार करते हैं और प्रस्तुत उसको क्या करते हैं, अपने आंसर के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। प्रश्न में लिखा है, कोई भी प्रश्न है, प्रश्न आपके सामने आ गया और उसके बाद एक छोटा सा नोट लिखा है या इन ब्रैकेट, ब्रैकेट में ये लिखा हुआ है कि पंद्रह शब्द, 20 शब्द, 50 शब्द, 100 शब्द, इस तरीके के जो ये होते हैं ये आपको डिनोट करते हैं कि आपको इतने ही शब्दों के भीतर अपने उत्तर को देना है। अर्थात जहां पे इस तरीके के शब्द लिखे जाते हैं वहां पे हमें ये भी समझना अत्यंत आवश्यक है कि हमारे प्रश्नों का प्रकार या स्वभाव क्या होता है। तो इसमें अगर हम लोग जाएं तो प्रश्नों को ध्यान से पढ़ने के लिए हमें प्रश्न के प्रकार को जानना आवश्यक है। प्रश्न के प्रकार, इसको जानना आवश्यक है। मैं आपको बता दूं प्रश्नों के तीन प्रकार होते हैं। पहला होता है बहुविकल्पी, जिसे हम बोलते हैं ऑब्जेक्टिव, या हम इसे बोलते हैं मल्टीपल चॉइस, ठीक है। जो दूसरा होता है उसे हम बोलते हैं लघु उत्तरीय, अर्थात short answer type question, short answer type questions. और तीसरा होता है दीर्घ उत्तरीय, जिसे हम बोलते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये तीन तरीके के जो है क्वेश्चंस हमारे पास नॉर्मली कॉमनली अगर देखा जाए तो हमारे सामने आते हैं। बहुविकल्पीय यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, लघु उत्तरीय यानी कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं और दीर्घ उत्तरीय यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर हमको ये क्वेश्चंस ही नहीं समझ में आएंगे तो हम लोग क्वेश्चन का आंसर जो है वो ठीक तरीके से नहीं दे पाएंगे। इसलिए ये जो छठवां पॉइंट हमारा लिखा हुआ है, जो छठवां तथ्य है, प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना, इनको हमें ध्यान से पढ़ना होगा ताकि जो है हम लोग जो हमारा Open Book Examination है उसको ठीक ठीक तरीके से दे पाएं। अब ये जो हमारे छह तथ्य आए या सिक्स एस्पेक्ट्स आए, हमने इनको देख लिया। अभी तक हमने जितने भी पॉइंट्स या जितने भी पहलू इस टॉपिक से रिलेटेड पढ़े हैं, हम इनके बारे में जानकारियां जानकारियां ही लेने का प्रयास कर रहे हैं या इनके बारे में जानने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन जैसा कि हम लोग पहले भी देखते हैं और जैसा कि हम अभी भी देखेंगे, हर जानकारी के पीछे जो भी जानकारी आप ले रहे हैं, जो भी सूचनाएं आप ग्रहण कर रहे हैं, जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास पहुंच रहा है, हर इंफॉर्मेशन के कुछ गुण होते हैं और कुछ दोष होते हैं। तो Open Book Examinations के भी कुछ गुण और कुछ दोष बताए गए हैं। हम लोग आगे चलते हैं, इस टॉपिक पे कंटिन्यू करते हैं। Open Book Examination के गुण तथा दोष, ठीक है। हम लोग जो है ऐसे चलेंगे, इधर हम गुणों गुणों को लेंगे और उधर दोषों को लेंगे। यहाँ पे आएंगे हमारे गुण और ये आएंगे हमारे दोष। सबसे पहले हम लोग गुण पे आते हैं। तो जो सबसे पहला गुण होता है वो होता है कागज की बचत, ठीक है। जो सबसे पहला गुण होता है Open Book Examination का, उसमें क्या होता है, पेपर की बचत होती है। क्यों होती है? क्योंकि जो पेपर होता है कई बार हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सीधा ही वहीं पे करके सबमिट कर देते हैं और जो जितनी रिक्वायरमेंट है केवल उतना ही जो है हम लोग पेपर लिखने में ही पेपर का प्रयोग करते हैं। अदरवाइज क्वेश्चन से लेके एवरीथिंग जो है वो सब कुछ हमारा डिस्प्ले होता है, तो वहां पे पेपर की क्या हो जाती है, बचत हो जाती है। दूसरा, एमसीक्यूज आधारित परीक्षाओं में आधारित परीक्षाओं में समय की बचत। कैसे होती है समय की बचत? जब हम नॉर्मली जो है वो पेपर करते हैं और हमारे पास चार ऑप्शन में से एक जो है वो क्या करना होता है, चयन करना होता है, तो हमें गोला करना होता है। अब हम पेन लेते हैं, इसको करने की कोशिश करते हैं, कुछ बाहर पहुंचता है, कुछ अंदर खाली रहता है। जबकि अगर हम लोग जो है वो आ, Open Book Examination के अंदर आते हैं और ऑनलाइन प्रोसेस पे रहते हैं, तो हमारे को जो एक ऑप्शन चूज करना है, सिंपली केवल उस पर क्लिक करने मात्र से क्या होता है, वो ऑप्शन सिलेक्ट हो जाता है हमारे क्वेश्चन के लिए। तो यहाँ पे जिस समय पे हम लोग एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन यानी कि मल्टीपल चॉइस टाइप जो क्वेश्चंस है हमारे, वो अगर हम लोग दे रहे हैं तो उसमें कहीं ना कहीं देने में जो उसका ओएमआर भरना है या ओएमआर भरने से लेकर के जितनी डिटेल डालनी है, उन सब में हमारी क्या होती है, समय की बचत होती है। इसके बाद जो हमारा पॉइंट आता है, जो हमारे गुणों में आता है, शीघ्र परिणाम।
चूँकि ये सारे प्रोसेस, सारे प्रक्रियाएँ ऑनलाइन होती हैं, हम लोग जो है इसको ऑनलाइन ही प्रेफरेंस में लेते हैं इस टाइप के एग्जामिनेशंस को। तो जो ऑनलाइन का प्रोसेस होता है उसमें पहले से ही क्वेश्चन भी फीड कर दिए जाते हैं, रिलेटेड क्वेश्चंस की कोडिंग करके उनके आंसर्स भी ऑटोमेटिक फीड कर दिए जाते हैं। तो जब भी आप इस प्रकार के क्वेश्चन पेपर्स को सबमिट करते हैं, जैसे ही आप सबमिट कर देते हैं अपने पूरे क्वेश्चन पेपर को करने के पश्चात, हाथों हाथ ही आपके पास रिजल्ट आ जाता है दैट इतने में से इतना नंबर आपको मिला है, इतने लोगों ने इस पेपर को दिया है, इत, इसमें से इतने लोगों में से भी आपकी रैंकिंग ये है। देन आप पूरा रिव्यू कर सकते हैं कि एक क्वेश्चन का आंसर कई जगहों पे अगर ये रिव्यू ओपन किया जाता है तो वहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि किस क्वेश्चन का आंसर क्या एक्सपेक्ट किया गया था और आपने क्या दिया है। तो इस तरीके से जो है वो रिजल्ट क्या होता है, इसके अंदर इंस्टेंटली आ जाता है, शीघ्र परिणाम जो है वो आ जाता है, जो कि इसके गुणों के अंदर शामिल है। नेक्स्ट हम आते हैं कागज खरीदने तथा पेपर प्रिंट करवाने में होने वाले पैसों की बचत। पहला गुण तो हमने क्या बोला था कि कागज की बचत हो रही है, आपके पास जो है वो पेपर का आप सदुपयोग नहीं कर रहे तो आपका कागज बच रहा है। अब हम कह रहे हैं कि कागज तो बच ही रहा है, लेकिन साथ-साथ आप कागज पे बहुत सारी चीजें थी जो प्रिंट कराते थे, तो जो प्रिंटिंग कॉस्ट है, प्रिंट आउट निकलवा रहे हैं आप लोग, जेरोक्स करवा रहे हैं आप लोग, ये सब क्या है, जब हम Open Book Examination देते हैं तो इनमें जो है इससे रिलेटेड जो कॉस्टिंग है, जो पैसे लग रहे हैं, जो रुपए लग रहे हैं, वो क्या हो जाते हैं, बच जाते हैं। और लास्ट अगर हम लोग जो है इसके गुण की बात करें तो यह सुरक्षित होता है, यह सुरक्षित प्रक्रिया है। क्यों सुरक्षित है? क्योंकि रैंडम पेपर सभी के पास जाता है। इसमें क्या होता है, रैंडम पेपर जो है हर एक स्टूडेंट के पास जो है वो रैंडमली पहुँचता है। अगर किसी के पास क्वेश्चन नंबर वन में जो है क्वेश्चन है, दूसरे के पास वही फाइव में आ जाएगा, तीसरे के पास वो क्वेश्चन नाइन नंबर में आएगा, चौथे के पास जो है वो क्वेश्चन हो सकता है फिफ्थ पचासवें नंबर पे आएगा, देन उसके बाद सत्तरवें नंबर पे आएगा। तो इस तरीके से क्या है कि एक सुरक्षित प्रक्रिया है जो एक चीटिंग की संभावना अगर एमसीक्यू के सेंस में देखें तो थोड़ा सा कम रहता है। लेकिन जो है इसमें स्टूडेंट जो है जो रिटर्न है, अगर रिटर्न की हम लोग बात करें तो रिटर्न में भी जो है इस तरीके के सुरक्षात्मक क्वेश्चन पेपर बनाए जा सकते हैं। रैंडमली बहुत सारे क्वेश्चन पेपर्स जो है वो ले करके, अगर आप लोगों को ध्यान हो ऑफलाइन के अंदर भी जो आप रेगुलर टेस्ट प्रोग्राम करते हैं उसके अंदर भी कभी अगर आप पेपर देने जाएंगे तो आप ध्यान दीजिएगा बुकलेट के ऊपर जो क्वेश्चन पेपर होता है उनके ऊपर सीरीज लिखी होती है, ए सीरीज के क्वेश्चन, बी सीरीज के क्वेश्चन, सी सीरीज के क्वेश्चन। तो ये क्या होते हैं, ये रैंडम पेपर्स होते हैं। ए में जो स्टार्टिंग के दस क्वेश्चन थे एक से दस तक में, बी के अंदर वही सत्तर से अस्सी नंबर पे आ जाते हैं। तो इस तरीके से जो है वो क्या होता है, रैंडम पेपर्स बनते हैं। तो ये क्या थे हमारे जो ओबीई के हैं वो क्या हैं, गुण हैं। अब हम आते हैं इसके दोषों पर कि इसके दोष क्या हैं। सबसे पहला दोष, यदि किसी विद्यार्थी की या यदि किसी छात्र की कोई सहायता करता है तो उसे जांचने में मुश्किल होती है। कोई स्टूडेंट है जो कि Open Book Examination में शामिल होता है तो उस एक एग्जामिनेशन में शामिल हुआ जो छात्र है उस छात्र को कौन हेल्प कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, वो खुद से कर रहा है या किसी ने उसको लिखवाया है या किसी ने उसकी कॉपी को खुद ही लिखा है, किसी ने क्वेश्चन के आंसर्स को बताए हैं, किसी ने पूरे खोज के उसके सामने रख दिए, यानी कि स्टूडेंट का कितना एफर्ट लगा है इसमें, इस चीज को जो है वो नोटिफाई करना बड़ा मुश्किल होता है, ये जांचना बहुत मुश्किल होता है। तो ये क्या है, ये इसके एक दोष में आ गया। ठीक है, सारे गुणों को तो ठीक है, लेकिन इनके इन गुणों के साथ साथ सबसे बड़ा दोष ये भी है कि अगर कोई सहायता करता है स्टूडेंट की तो उसको जांच पाना बहुत ही मुश्किल होता है। इसके बाद हम दूसरा आते हैं, फ्रॉड के शिकार हो सकते हैं।
इस तरीके के जो एग्जामिनेशंस होते हैं, इन एग्जामिनेशंस में किसी भी तरीके के फ्रॉड के शिकार जो है वो हो सकते हैं, स्टूडेंट भी हो सकते हैं। कई बार अगर कोई उस वेब पोर्टल को अगर कोई हैंग कर लेता है, सर्वर को हैंग कर लेता है, तो कहीं ना कहीं स्कूल भी इसकी चपेट में आ जाते हैं, शिक्षण संस्थान भी इसकी चपेट में आ जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि किसी ना किसी पॉइंट पे जा करके ये असुरक्षित भी हो सकता है। और लास्ट में हम लोग आते हैं छात्रों की पढ़ने तथा सीखने की क्षमता में कमी आ जाती है। क्षमता में कमी आ जाती है। इस तरह के एग्ज़ाम अगर आप लोगों के होते रहे और रेगुलर बेसिस पे इस तरीके के एग्ज़ाम्स होते रहे तो अब आप सोचिए कि आप कितना सीखेंगे और कितना पढ़ने का प्रयास करेंगे। स्टूडेंट तो खुश हो जाएगा कि उसको पढ़ना ही नहीं पड़ेगा। अभी आजकल जो चल रहा है कोरोना के कारण स्कूल्स जो बंद चल रहे हैं, आ, कुछ जगहों पे ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, कुछ जगहों पे ऑनलाइन क्लासेस नहीं चल रही हैं। तो इसका प्रतिफल या परिणाम क्या है? जब एक लिंक जो है वो ब्रेक हो जाता है, जो आपका फ्लो है वो कहीं ना कहीं टूट जाता है, तो दोबारा उस फ्लो में आने में बहुत समय लगता है। तो इस तरीके के एग्जाम्स अगर आपके रेगुलर आप पढ़ रहे हैं, अच्छी तैयारी है, अच्छे पढ़ने वाले हैं, अच्छे स्कॉलर हैं और आपको ये अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि आप कॉपी खोल करके, नोटबुक खोल करके अपने आंसर्स को लिखिए, तो कहीं ना कहीं फिर जो आपकी जो क्रियाशीलता है उनमें कमी आएगी और आगे चल के छात्रों का पढ़ने और सीखने में क्या होगी, रुचि कम होगी। अब ये जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया Open Book Examination, ये बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, लेटेस्ट टॉपिक है, इसके संबंध में हमने पढ़ लिया। मैं इसके बारे में आपको एक एग्जाम्पल देना चाहती हूँ। अभी लेटेस्ट है इसलिए जो है इसको एग्जाम्पल में डालना जो है वो बहुत उचित रहेगा कि इस तरीके का जो है वो एग्जाम कहाँ पे और किस तरीके से सबसे पहले जो है वो करने की योजना बनाई गई है। अगर हम लोग भारत की बात करें तो कोविड नाइन्टीन के चलते दिल्ली विश्वविद्यालय में Open Book Examination का प्रावधान रखा गया था, रखा गया सॉरी।
यह परीक्षा एक जुलाई से आरंभ होने वाली थी। इसमें विश्वविद्यालय ने विषय विशेषज्ञों को यूजी तथा पीजी के अंतिम वर्ष के छात्रों के लिए पेपर बनाने को कहा। अध्यापकों द्वारा पेपर के दो सेट तैयार किए जाने के दिशा निर्देश दिए गए। ये दो सेट क्यों बनाने के लिए दिए गए, मैं आपको ये भी रीज़न लिख देती हूँ। दो सेट्स ऑफ पेपर, पहला set only for open book examination, ठीक है, केवल Open Book Examination के लिए, और दूसरा set only for paper pen examination, यानी कि पेपर पेन परीक्षा के लिए।
ठीक है, ये दो सेट जो है वो विश्वविद्यालय ने टीचर्स को, जो उनके यहाँ अध्यापक थे, उनको कहा कि आप दो तरीके के पेपर्स बनाइए, दो सेट्स बनाइए। एक सेट तो वैसा तैयार कीजिए जिसमें स्टूडेंट जो है वो Open Book Examination दे सके, और दूसरा सेट आप ऐसा तैयार कीजिए जिसमें जो है वो पेपर और पेन से हम लोग परीक्षा अगर लेना हो तो उसको ले सके। अब ये जो पेपर्स हैं ये बनाने के लिए कहा तो गया, लेकिन अभी भी करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग तत्कालीन कोविड नाइन्टीन की परिस्थितियों के अनुसार इस परीक्षा को डीयू अर्थात दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा 15 अगस्त के बाद लेना प्रस्तावित किया गया है। एंड उसके बाद जो है डीयू की तरफ से जो है वो 15 अगस्त के बाद परीक्षाओं को जो है वो प्रस्तावित किया गया है। बट अगर दूसरे हाथ पे चलें तो एचआरडी मिनिस्ट्री अंतिम वर्ष की परीक्षाएँ सितंबर माह के अंत में करवाने के पक्ष में है। ठीक है, ये हमारा जो है एक एग्जाम्पल भी कह लीजिए और अभी का तत्कालीन एग्जाम्पल इनफैक्ट है आ, हमारे Open Book Examination से रिलेटेड। कोविड नाइन्टीन के चलते जो है वो दिल्ली विश्वविद्यालय में Open Book Examination का जो है वो प्रावधान रखा गया, जिसके लिए 1 जुलाई से जो है वो परीक्षा आरंभ होनी थी। लेकिन सिचुएशन ऐसी हो गई है देश में, अभी भी देश के हालात कोविड नाइन्टीन से सुधरे नहीं हैं, इस वजह से इस परीक्षा को 15 अगस्त के बाद के लिए जो है वो प्रस्तावित किया गया। लेकिन अभी कुछ दिनों पहले जो है वो लेटेस्ट न्यूज़ है कि एचआरडी मिनिस्ट्री यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय की तरफ से जो है गाइडलाइन या दिशा निर्देश दिए गए हैं कि सितंबर के अंत में जो है फाइनल ईयर की परीक्षाएं कराई जाए। तो इस पैटर्न से जो है वो विश्वविद्यालय ने संबंधित विषय विशेषज्ञों को दो तरीके के पेपर सेट बनाने के लिए कहा था कि एक पेपर ऐसा वो तैयार करें जिसमें अगर हम लोग अगर चाहें तो पेन पेपर पे, यानी कि जो एक ऑफलाइन एग्जाम की प्रक्रिया है वो हम लोग कंडक्ट करा सकें। अगर वो नहीं भी कराते हैं तो Open Book Examination के थ्रू जो है हम लोग दूसरे सेट से जो है वो एग्जामिनेशन करा लें, ताकि जो स्टूडेंट्स का मूल्यांकन प्रणाली है वो बाधित ना हो, मूल्यांकन की प्रक्रिया जो है वो बाधित ना हो, उनके परिणाम जो है वो जिस तरीके का हमारा एकेडमिक सेशन चल रहा है, सेशन के एंड में जो परिणाम आना चाहिए वो एक परिणाम उनका किसी भी अवस्था में आए। तो इस तरीके की जो है वो प्रक्रिया मूल्यांकन प्रणाली के अंदर जो है वो अभी शामिल की गई है। ये कहीं भी किताबों में आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि इससे पहले कभी इस तरीके की प्रणाली का प्रयोग या इस तरीके के इवेल्युएशन सिस्टम का प्रयोग जो है वो नहीं किया गया है। इस वजह से आपको किताबों में ये नहीं मिलेगा। लेकिन अभी जो प्रयोग किया जा रहा है किताब में नहीं है, तो ये भी नहीं है कि आप प्रश्नों में जो है ये शामिल नहीं होंगे, ये प्रश्नों में आपके शामिल हो सकते हैं, क्योंकि अभी हम लोग इसी पैटर्न से लगभग इसी तैयारियों से जो है बहुत सारी परीक्षाओं को कर रहे हैं या बहुत सारी परीक्षाएं आगामी दिनों में करने वाले हैं। सो हमारा ये टॉपिक जो है Open Book Examination ये अभी यहीं कंप्लीट होता है। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेरी होती है, कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे फिर पूछ सकते हैं। Thank you so much.